नमस्कार दोस्तों बूल्सकाई में आपका सोगत है दही खाने के फायदे कई हैं ये जहां विटामिन C से भरपूर है वहीं इसमें कैलसियम भी है जो की हट्डियों को हेल्दी रखने में मदद करता है दही को लोग कई तरह से खाते हैं कुछ लोग इसे सुबा खाते हैं तो कुछ लोग इसे शाम को खाते हैं या पिर रात के खाने में भी शामिल करते हैं पर आज हम आपको लंच के बाद दही खाने के फायदे बताएंगे दरसल हमें से बहुत लोग दोपहर में थोड़ा भारी भोजन करते हैं जिनमें कि कई सारे पकवान शामिल होते हैं इन्हें खाने के बाद दिक्कत ये होती है कि आपको भारी भारी सा महसूस होने लगता है और तेज नीन आने लगती है कई बार तो खाने के बाद अगर आप काम करना हो तो एसिडिटी और ब्लॉटिंग की समस्या भी हो जाती है ऐसे में दोपहर के खाने के बाद दही का सेवन करना आपको इन तमाम परिशानियों से बचा सकता है सबसे पहली अपच की समस्या दही एक प्रायोबेटिक फूड है जो की हमारी आथों में रहने वाले गुड बैक्टिरिया को बढ़ाता है ये गुड बैक्टिरिया तेजी से खाना पचाने में मदद करते हैं इसके लावा दही में विटामिन B12 और लैक्टो बेसिल्स बैक्टिरिया भी होते हैं जो की आर्थ बैक्टिरिया के विकास में मदद करते हैं बदले में पाचन में साहेता करते हैं ये सब मिलकर आपके दोपहर के भारी भोजन को आसानी से पचाने में मदद करते हैं और आपको हलका महसूस करवाते हैं से आपको लंबे समय तक बैठ कर काम करने में परिशानी नहीं होती है इसके लावा acidity में भी ये फाइदे मनध होता है बहुत से लोगों को दोपैर में खाने के बाद acidity की समझ्या होती है ऐसे में दही इस acidity को कम करता है दरसल दही एक basic nature वाला food है जो acidity से लड़ने में मदद करता है। दरसल खाने के बाद दही खाने से ये शरीर में acidic pH को बेअसर करने में मदद करता है और पेट में produce हो रहे acid को कम करता है। इस तरह से ये आपको acidity से निजात दिलाने में मदद करता है। इसके लावा मसालेदार खाने के नुकसानों को भी ये कम करता है। मसालेदार खाना खाने के कई नुकसान है और अगर आप दोपेर में ज्यादा मसालेदार खाना खाना खा रहे हैं तो ये समस्या और बढ़ सकती है। ऐसे में दही का ठंडा गुड इन तमाम नुकसानों को शरीर में कम कर सकता है, साथ ही ये चाती मेजलन की समस्या को भी कम करता है, इसलिए आपने देखा होगा कि बहुत ही जगों पर लोग खाना खाने के बाद चाज का सेवन करते हैं, इसके लाबा ये कब्स की समस्या को भी दूर करता है, तही में अच्छे बैक्टिरिया होते है जो पाचन तंत्र के कामकाज तेज करने में मदद करते हैं दही का प्रायोबैटिक गुण पेट के स्वास्ता में सुधार करता है और कब्स को रोकता है दरसल प्रायोबैटिक होने के कारण ये गुड बैक्टिरिया के कामकाज को बहतर बनाता है और यही बैक्टिरिया short chain fatty acid और lactic acid का उत्पादन करते हैं जो bowel moment में सुधार कर सकते हैं इस तरह ये खाना तेजी से पचाने में मदद करता है और पेट साफ करके कपस की समस्या से चुटकारा दिलाता है इसके लबा आजकल stress और anxiety भी लोगों में काफी बढ़ रही है दही का मस्तिश्क के कुछ अलग ही तरीके से काम करता है ये सकरात्मक परभाव डालता है और आपके तनाव और चिंता के स्थर को कम करता है जो कि आजकल के समय में बेहत जरूरी है ये mood lifter और जो mood fresh करता है और खाने के बाद काम को फिर से fresh तरीके से शुरू करने में मदद करता है इन सब के अलावा दही में मौझूद पानी की महतपूर मातरा आपको लंबे समय तक अच्छी तरह से hydrate रखती है इसे आपको दोपहर के खाने के बाद अपच की समस्या नहीं होती तो इन तमाम फायदों के लिए आपको दोपहर के खाने के बाद नहीं जरूर खाना चाहिए फिलाल इस वीडियो में तो नहीं अगर आपको ये जानगारी पसंद आयो हो तो इसे लाइक करें, शेर करें और चानल को सब्सक्राइब करना बिलकुल ना भूले